हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
A very good morning to all of you. मेरा नाम है Abhishek Kumar और आपका बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि हम इंडियन ज्योग्राफी की एक सीरीज चला रहे हैं जिसमें इंडियन ज्योग्राफी के सारे महत्वपूर्ण टॉपिक्स को हम सिलसिलेवार तरीके से तथा UPSC मेंस और प्री पॉइंट ऑफ व्यू से कवर अप करने का प्रयास कर रहे हैं। यदि आपको ये सीरीज पसंद आ रही है तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस वीडियो को या इस सीरीज को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, कमेंट करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने का प्रयास करें ताकि इस पूरी सीरीज पर एंगेजमेंट बढ़ सके। जितना ज्यादा एंगेजमेंट रहेगा हमें उतना ही ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा ऐसे ही कई और नए टॉपिक्स पर वीडियो बनाने के लिए। वैसे वीडियो यूट्यूब पर बहुत ज्यादा अवेलेबल है, परंतु यहां पर मैं प्रयास कर रहा हूं कि मैं इसको और अच्छे से आपके सामने रिप्रेजेंट करने का प्रयास करूं। तो यदि ये पसंद आती है तो इसे शेयर जरूर करें, इसमें एंगेजमेंट जरूर दिखाएं। चलिए बिना देरी किए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है Peninsular India अर्थात प्रायद्वीपीय भारत। बेसिकली यदि प्रायद्वीपीय भारत के बारे में हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि प्रायद्वीप होता क्या है। तो a part of land is surrounded by four three side of water called peninsula, यानी कि ऐसा स्थलखंड जो कि तीन ओर से जलखंड से घिरा हो। परंतु यहां पर यदि हम जलखंड के कंटेक्स्ट में बात उठाते हैं कि क्या केवल जलखंड, तो नहीं, इसका अर्थ होता है कि ऐसा स्थलखंड जो कि तीन ओर से सागरीय क्षेत्र से घिरा होता है, इसे बेसिकली कॉल किया जाता है क्या, पेनिनसुला। लाइक आप पीछे मैप में देख सकते हैं, यहां पर मैंने एक इंडिया का मैप ड्रॉ किया है और एक Peninsular India अर्थात प्रायद्वीपीय भारत का मैप ड्रॉ कर लिया है। और यहां पर यदि आप देखेंगे तो एक और बंगाल की खाड़ी सागर और एक और आपको दिखाई दे रहे हैं अरब सागर, और सदर्न पार्ट में यानी कि दक्षिणी भाग में आपको देखने के लिए मिलता है Indian Ocean, that is called Hind Mahasagar. That's why कि इसे हम नाम देते हैं Peninsular India अर्थात प्रायद्वीपीय भारत। और यदि प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो बेसिकली आज की क्लास इसके क्लासिफिकेशन पर आधारित है, यानी कि यहां पर हम पूरे प्रायद्वीपीय भारत के बारे में यह डिस्कस करने वाले हैं कि अकॉर्डिंग टू मैप इसको कितने पार्ट्स में आप डिवाइड कर सकते हैं। तो यह है हमारा प्रायद्वीपीय भारत का मैप। इसको मैं एक बार साइड कर देता हूं और यदि साइड करने पर हम देखें तो इस Peninsular India अर्थात इस प्रायद्वीपीय भारत की कुछ विशेषताएं आपको देखने के लिए मिलेंगी। जैसे कि लाइक सबसे पहले यदि मैं बात करूं तो जैसा आपको ज्ञात हो सकता है कि प्रायद्वीपीय भारत विश्व के सबसे पुराने भूभागों में से एक है, क्योंकि यहां पर स्थित है हमारा छोटा नागपुर का पठार। और छोटा नागपुर अभी मैं मैप में इसको बताने वाला हूं, लोकेट करूंगा। छोटा नागपुर पठार में एक स्थान आता है जिसका नाम है सिंहभूम क्षेत्र, सिंहभूमि प्रदेश। ये सिंहभूमि प्रदेश वर्ल्ड के ओल्डेस्ट रॉक्स से बने हुए क्षेत्रों की कैटेगरी में आता है। और ऐसा क्यों है? क्योंकि बेसिकली हम अर्थ की एज मानते हैं 4.3 बिलियन ईयर, कि हमारी अर्थ की एज है 4.3 बिलियन ईयर, और इस 3.4 बिलियन ईयर पहले की बात यदि हम करें तो हमारी अर्थ लाइक अ फायरबॉल, यानी कि ये जलता हुआ आग का गोला थी, और जलते हुए आग के गोले से जैसे ही ये शीतलन की क्रिया इसमें हुई तो वर्ल्ड का जो सबसे पहला भूभाग ठंडा हुआ वही था क्या? सिंहभूम प्रदेश। दैट्स वाई यहां पर आपको वर्ल्ड की हार्डेस्ट रॉक यानी कि कठोरतम चट्टाने देखने के लिए मिलती हैं। परंतु ये कठोरतम चट्टाने हैं कौन सी? तो बेसिकली इन्हें नाम दिया जाता है आर्कियन रॉक। परंतु कौन सी आर्कियन रॉक? तो याद रखें कि यहां के कंटेक्स्ट में अर्थात छोटा नागपुर के कंटेक्स्ट में ये कठोरतम चट्टाने आती हैं। एक है ग्रेनाइट और एक आपको देखने के लिए मिलती है नीस की चट्टान। परंतु मैं ये समझाना नहीं चाह रहा हूं आपको, मैं समझाना ये चाह रहा हूं कि जब ये वर्ल्ड की हार्डेस्ट रॉक से बना हुआ है तो आप मुझे बताइए क्या इनमें अंतर्जल स्त्रवण अर्थात इनके इनमें जल रिसाव की क्वालिटी क्या प्रेजेंट हो सकती है? यानी कि ऊपर यदि पानी भरा हुआ है तो क्या ये पानी रिस कर जमीन के भीतर जा सकता है यदि ये कठोर चट्टानों से बना हुआ है? जैसा कि आपको पता होगा कि कठोर चट्टानों के अणु बहुत पास पास होते हैं, पदार्थ बहुत पास पास होते हैं। तो जब यहां पर यह कठोरतम चट्टानों से बना है तो इस कंडीशन में बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि ऊपर का जल रिसकर नीचे चले जाए। अर्थात जब कोई भाग कठोरतम चट्टानों से बना हो तो आंख बंद करके आप एक बात तो बता सकते हैं कि सर यहां पर भूमिगत जल स्तर अर्थात अंडरग्राउंड वाटर लेवल बहुत ही ज्यादा न्यून होगा। और जब यह अंडरग्राउंड वाटर लेवल कम होगा तो इस कंडीशन में क्या आप इस एरिया में ऐसी सिंचाई कर पाएंगे या फिर ऐसी कृषि पद्धति में ऐसी सिंचाई प्रणाली का उपयोग कर पाएंगे जिनमें ट्यूबवेल्स का इस्तेमाल होता है या फिर जिनमें बेसिकली आप यूज करते हैं भूमिगत जल का, क्योंकि भूमि के अंदर तो जल की उतनी अधिक मात्रा है ही नहीं, और जब उतनी अधिक मात्रा नहीं है तो यहां पर ना ही ट्यूबवेल से सिंचाई हो सकती है, ना ही नलकूपों से सिंचाई हो सकती है और ना ही यहां पर नहरों का निर्माण हो सकता है, क्योंकि नहर निर्माण के लिए ये कठोरतम चट्टानें बाधा उत्पन्न करेंगी। तो याद रखिएगा प्रायद्वीपीय भारत वर्ल्ड के सबसे एंशिएंट पार्ट में से एक है, सबसे पुराने भागों में से एक है, और पुराना होने के कारण ही यहां पर आपको कठोरतम चट्टानें मिल रही हैं और कठोरतम होने के कारण ही यहां पर भूमिगत जल स्तर कम दिखाई दे रहा है। यहां पर याद रखिएगा एक बात कि यदि आप सीरियस UPSC एस्पिरेंट हैं तो यहां पर आपके लिए एसेंशियल इंपॉर्टेंट है कि आप इंटरलिंकिंग जानें। यदि इंटरलिंकिंग नहीं जान रहे, प्रोजेक्ट की बात नहीं कर रहा हूं, यहां पर एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट के साथ जोड़ना, एक तथ्य को दूसरे तथ्य के साथ जोड़ना कैसे पॉसिबल बनाया जाता है, यह एक UPSC एस्पिरेंट को ही पता रहता है। तो यहां पर देखिए हमने कैसे कनेक्ट किया कि 4.3 बिलियन ईयर पहले बना होगा छोटा नागपुर का पठार और पूरा peninsular india ही इसी टाइम के लगभग बना होगा। तो यहां की चट्टानें कठोर होंगी और कठोर होंगी तो ऊपर का पानी नीचे नहीं जा पाएगा, अर्थात अंतर्जल स्त्रवण नहीं होगा। और जब अंतर्जल स्त्रवण नहीं होगा तो भूमिगत जल स्तर कम होगा, भूमिगत जल स्तर कम होगा तो कृषि में या फिर कृषि पद्धति में उपयोग की जाने वाली विभिन्न प्रकार की सिंचाई प्रणालियां जैसे कि नलकूप और ट्यूबवेल से सिंचाई यहां पर पॉसिबल नहीं होगी, नहर निर्माण पॉसिबल नहीं होगा। कारण क्या है, यहां पर कठोर चट्टाने हैं। तो यहां पर सिंचाई किससे की जाएगी, तो सिंचाई के लिए बेसिकली आप यूज करेंगे, यहां पर उपयोग करेंगे किसका, कुओं का, तालाबों का। तो इस एरिया में आपको कुओं व तालाबों से सिंचाई देखने के लिए मिलेगी। अब कई जगह पर एक्सेप्शन हर जगह पर मौजूद होते हैं, तो मैं एक्सेप्शन की बात नहीं कर रहा हूं। अब यहां पर याद रखें कि इसी सब कंडीशंस के कारण आप क्या पाएंगे कि यहां पर खनिजों की मात्रा भी ऐसे हैं जो कि बहुत ज्यादा कठोर खनिज माने जाते हैं। लाइक यदि आप दंडकारण्य प्लेट्यू पर देखेंगे तो वहां पर आयरन ओर के लिए जाना जाता है, टिन के उत्पादन के लिए वह क्षेत्र जाना जाता है, छोटा नागपुर का पठार लॉ एस के भंडार के लिए जाना जाता है, Ratan Tata sir I think इसी के लिए फेमस है। तो ऐसे सभी तथ्य एक दूसरे से इंटरकनेक्ट होंगे। अब एक और बात इसमें याद रखें कि जब आप Peninsular India की बात करते हैं तो Peninsular India के बारे में एक विशेषता यह है कि यह भाग कभी भी जलमग्न नहीं हुआ है, यानी कि यह भाग कभी भी पूर्णतः भूमि के सॉरी जल के भीतर नहीं समाया है। यह बात मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि वर्ल्ड में जितने भी कॉन्टिनेंट यानी कि लगभग सेवन कॉन्टिनेंट्स हमको दिखाई देते हैं, आठवां बनने की कगार पर है, उसका डिस्कशन मैं नहीं कर रहा हूं, परंतु इन सात के सात कॉन्टिनेंट में से इन सात कॉन्टिनेंट्स का हर भाग कभी ना कभी जलमग्न हुआ है। और इसी के द्वारा तो यदि आप पृथ्वी का भूगर्भिक इतिहास पढ़ें तो भूगर्भिक इतिहास की दृष्टि से ये जो साइनोबैक्टीरिया अर्थात पृथ्वी पर वह पहली वनस्पति जिसने प्रकाश संश्लेषण की क्रिया की थी, ये किसी महाद्वीप पर आई तो इसके प्रेजेंस साक्ष्य हमको दिखाई देते हैं नॉर्थ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में। इसके साक्ष्य आपको Peninsular India में दिखाई नहीं देते। कारण क्या है कि यह भाग कभी भी जलमग्न नहीं हुआ है, कभी भी यह पूर्णतः भूमि के अंदर समा सॉरी जल के अंदर समाया ही नहीं है। क्लियर? और जब जल के अंदर नहीं गया है तो फिर यहां पर आपको ऐसी कोई भी एक्टिविटी देखने के लिए नहीं मिलेगी जो अदर कॉन्टिनेंट में देखने के लिए मिलती है। सेकंड बात आप इसी के कंटेक्स्ट में याद रखें कि Peninsular India ही वह क्षेत्र है जहां पर भ्रंशन की क्रिया वर्तमान में नहीं हो रही है, क्योंकि यदि आप देखेंगे तो पूरे वर्ल्ड में यह भ्रंशन की क्रिया बहुत तेजी से घटित हो रही है, परंतु यहां पर आपको भ्रंशन नहीं देखने के लिए मिलेगा। इसका भी कारण इसका कठोरतम रॉक से बना होना है। और जब भ्रंशन नहीं है अर्थात इनमें टूट-फूट नहीं हो रही है, तो टूट-फूट ना मिलने के परिणाम स्वरूप आप पाएंगे कि ये वर्ल्ड के सबसे स्थिर भूभागों में से एक है। याद रखें ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो आप बहुत ज्यादा पेशेंस बनाकर रखें, यानी कि धैर्य के साथ ये वीडियो आगे तक देखें। मैं यहां पर इंटरकनेक्ट करते हुए चीजों को बताने का प्रयास कर रहा हूं। जब भ्रंशन नहीं है तो भूकंप संबंधी आपदाएं, भूकंप जैसी आपदाएं यहां पर हमें कम ही देखने के लिए मिलती हैं, परंतु एक्सेप्शन ऑलवेज। ये मैं बार-बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि प्रायद्वीपीय भारत के कुछ भाग ऐसे हैं जहां पर भूकंप आ चुका है, है ना, और ऐसा वैसा नहीं, बहुत तीव्रगामी भूकंप आया है, लाइक भुज भूकंप। यदि आपने भुज भूकंप के बारे में सुना हो तो इसमें लाखों लोगों की मृत्यु हुई थी, लाखों लोगों की जान गई थी, है ना। तो ये भूकंप सबसे विनाशकारी माना जाता है और ऐसे कई और भूकंप हैं। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भूकंप नहीं आते हैं, परंतु हाँ, जैसे हिमालयन रीजन में आपको भूकंप देखने के लिए मिलते हैं, इतने खतरनाक भूकंप, इतने मैग्नीट्यूड के भूकंप आपको प्राय peninsular india अर्थात प्रायद्वीपीय भारत वाले रीजन में देखने के लिए नहीं मिलेंगे। एक और एसेंशियल बात कि जब आप प्रायद्वीपीय भारत को देखते हैं तो प्रायद्वीपीय भारत का साइड व्यू कुछ इस प्रकार का होगा, ये कुछ इस प्रकार का आपको देखने के लिए मिलेगा। और ये क्या है साइड व्यू भाई? तो यदि मान लीजिए मैं यहां पर इस पेन को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूं, तो इस दो पार्ट्स में डिवाइड करने पर ये वाला जो व्यू कहलाएगा ये बनेगा साइड व्यू। तो जब आप Peninsular India को साइड व्यू के कंटेक्स्ट में देखते हैं तो साइड व्यू के हिसाब से ये कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है कि इसका जो ढाल मिलेगा आपको, ये ढाल प्राय आप पाएंगे, ये ढाल आपको पूर्व दिशा की ओर देखने के लिए मिलेगा। अर्थात इसके एक भाग में शायद यहां पर बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी सागर, और एक साइड अरब सागर विद्यमान है, जिसमें से बे ऑफ बंगाल की ओर आपको इसका स्लोप देखने के लिए मिल रहा है। ये बात मैं कैसे बोल रहा हूं, क्योंकि एक्चुअल में Peninsular India में प्रवाहित होने वाली नदियां अब ये कौन सी हैं, तो गोदावरी, कृष्णा, पेन्नेरू, कावेरी, वेंगई, ये जितनी भी रिवर्स हैं जो कि निकलती कहां से हैं, ये बेसिकली ओरिजिनेट होती हैं, निकलती हैं पश्चिमी घाट से, परंतु जाती हैं ये कहां, पूर्वी घाट में। तो जितनी भी रिवर है, यदि इनका अंतिम उद्देश्य किसी सागर में मिलना है तो सागर तो अरब सागर भी है, वहां पर जाकर मिल लो। फिर ये क्यों जा रही हैं, इनका मूवमेंट क्यों हो रहा है एक्चुअल में इस ईस्टर्न डायरेक्शन की ओर, इस बात का आंसर देता है हमें कौन, ये वाला मैप, अर्थात यह है साइड व्यू वाला मैप, कि एक्चुअल में इस Peninsular India का जो शेप है या फिर जो स्लोप है ये किस डायरेक्शन में है, ये है हमारा एक्चुअल में ईस्टर्न डायरेक्शन में। और इसका कारण क्या है, क्योंकि ये जो हमारा वेस्टर्न हिमालय, सॉरी जो हमारा वेस्टर्न घाट है, ये अपेक्षाकृत अधिक ऊंचा है और ये अपेक्षाकृत कम ऊंचा है ईस्टर्न घाट। और यहां पर प्रवाहित होने वाली नदियों ने और साथ में यहां दक्कन के पठार का निर्माण जिस प्रोसेस से हुआ है, उस प्रोसेस ने इस वाले भाग की हाइट बढ़ा दी है और इस भाग को अपने आप ही एक स्लोप प्रदान कर दिया है। किस प्रकार, तो यदि आप चाहेंगे तो जब मैं आपको कराऊंगा दक्कन का पठार, यदि आप इस पूरी सीरीज को सपोर्ट करते हैं तो जब मैं आपको दक्कन का पठार कवर कराऊंगा तो दक्कन के पठार का निर्माण मैं आपको बताऊंगा और वहां पर आप समझेंगे कि एक्चुअल में दक्कन के पठार के निर्माण के थ्रू किस प्रकार इसका slope east to sorry west to east हो गया पूरे के पूरे Peninsular India का। Is that clear? चलो, और यदि इतना क्लियर है तो बिना देरी किए हम प्रारंभ करते हैं आज का टॉपिक जिसका नाम है इस पूरे प्रायद्वीपीय भारत का विभाजन। तो चलिए ध्यान से अब आप इस मैप को देखिएगा और आप एज it is ये मैप अपनी कॉपी में भी ड्रॉ करते जाइएगा। और यदि आपको ये ड्रॉ ना करना हो और यदि आपको डायरेक्ट पीडीएफ की मांग हो तो ये पीडीएफ भी प्रोवाइड कराई जाएगी आपको। ये पीडीएफ कहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, एक सेकंड मैं आपको बता देता हूं। यहां पर मैं नाम लिख देता हूं कि आप ये पूरी वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं geography by Abhishek Kumar Telegram channel से। वहां पर जाएंगे आप, सर्च करेंगे तो वहां पर नाम के साथ फोटो के साथ टेलीग्राम चैनल है, वहां पर यह पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है और वहां से आप ये डाउनलोड कर सकते हैं। ज्योग्राफी बाय Abhishek Kumar ये मेरे टेलीग्राम चैनल का नेम है। इससे आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, मुझसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। क्लियर? चलिए तो एक बार सर्च कर लीजिएगा। ज्वाइन होना या ना होना ये आपके ऊपर है, परंतु हाँ पीडीएफ चाहिए हो तो वहां से आप प्राप्त करेंगे। चलिए अब यहां पर वापस आते हैं। यदि इस पूरे मैप में मैं आपको एक बात बताऊं कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट तो हमारा आता है ये वाला, अर्थात इसे कॉल किया जाता है अरावली हिल्स। कहां पर है ये? तो ये गुजरात के पालनपुर से स्टार्ट होता है और जाता है ये दिल्ली तक। दिल्ली के पास इसे कहा जाता है मजनू टीला। यदि आप गए हो दिल्ली में तो जीटीबी नगर है, जीटीबी नगर के आगे एक मजनू टीला गुरुद्वारा आता है। तो बेसिकली यहां पर जो संसद भवन है, जितने भी प्रकार के यानी इंपॉर्टेंट प्लेसेस, संसद भवन ले लीजिए, यहां पर सचिव केंद्रीय सचिवालय, यहां पर राष्ट्रपति भवन है ना, तो ये सभी मजनू के टीला पर ही बने हुए हैं। ये हम समझेंगे जब हम अरावली पर्वत को पढ़ेंगे। तो ये आता है अरावली माउंटेन। अरावली माउंटेन के पश्चात आपको इस वाले एरिया में दिखाई देती है एक और हिल या फिर एक और पहाड़ी, जिसे बेसिकली कॉल किया जाता है विंध्याचल। और विंध्याचल का ही विस्तार आपको यूपी और बिहार वाले रीजन में देखने के लिए मिलेगा। यदि आप एटलस लेकर बैठे हैं तो एटलस में याद रखें कि इसकी मार्किंग आपको करनी है। जहां पर विंध्याचल मिलेगा वहां पर आपको ये कैमूर और भांडेर नहीं मिलेंगी। कैमूर और भांडेर आपको अलग यूपी वाले सेक्शन में देखने के लिए मिलेंगी। यूपी और बिहार का मैप जहां पर होगा उस वाले सेक्शन में देखने के लिए मिलेगी। क्लियर? जब आप इसी के नीचे आते हैं तो इसी के नीचे वाले पार्ट से अर्थात यहां से हमें देखने के लिए मिलता है मालवा का पठार।
यह है हमारा मालवा का पठार। अब मैं यहीं पर नाम भी लिखते जाऊंगा। देन इस वाले पार्ट में अभी मैं नेमिंग नहीं कर रहा हूं, नेमिंग मैं सभी की एक साथ कर दूंगा। इस वाले भाग में आपको देखने के लिए मिलता है दक्कन का पठार। अब इस दक्कन के पठार का निर्माण हुआ कैसे है, तो मैंने आपको शायद प्रीवियस क्लास में बताया था कि दक्कन के पठार का निर्माण एक्चुअल में प्रायद्वीपीय भारत के रीयूनियन हॉटस्पॉट के ऊपर से गुजरने के कारण हुआ है। पूरा एरिया है दक्कन का पठार। इसके पश्चात मालवा पठार के पश्चात अब आप देखते हैं इस वाले रीजन में एक और माउंटेन, जिसको मैं कंप्लीट नहीं बना रहा हूं नीचे क्योंकि और भी इसके पार्ट्स हैं। ये आता है हमारा वेस्टर्न घाट माउंटेन अर्थात पश्चिमी घाट पर्वत। पश्चिमी घाट पर्वत से नीचे आने पर इस पार्ट में आपको एक पर्वतीय गांठ देखने के लिए मिलती है, माउंटेन नॉट है। और कौन क्या है ये माउंटेन नॉट? तो यहां पर बेसिकली पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट पर्वत आकर मिलते हैं। अभी मैंने पूर्वी घाट पर्वत बनाया नहीं है, ड्रॉ नहीं किया है, बस यहां पर मैं बता रहा हूं क्योंकि इस, यहां पर मुझे और भी चीजें अभी ड्रॉ करनी होंगी। जब आप नीचे जाएंगे तो नीचे आपको और भी कई हिल्स देखने के लिए मिलेंगी। यहां पर इस एरिया में कई हिल्स मिलती हैं। इन हिल्स के नाम मैं अभी आगे आपके साथ शेयर करूंगा। क्लियर? तो यह है पश्चिमी घाट, नीचे आए तो नीलगिरी और नीचे फिर आए तो और भी कई स्थानीय पहाड़ियां इस एरिया में दिखेंगी। इसी के पश्चात यहां पर यह आपको मिलता है एक और पठारी भाग जिसे बेसिकली कॉल किया जाता है दक्कन का पठार, अर्थात यह है हमारा दक्कन प्लेट्यू, जिसका निर्माण रीयूनियन हॉटस्पॉट के ऊपर से गुजरने के कारण प्रायद्वीपीय भारत वाले पार्ट में हुआ। और ये क्या है रीयूनियन हॉटस्पॉट, तो एक बार जाएंगे आप अफ्रीका वाले मैप में, अफ्रीका में आपको मिलेगा मेडागास्कर इंडियन ओशन के आसपास, और इंडियन ओशन में ही हमें देखने के लिए मिलता है ये रीयूनियन हॉटस्पॉट, जहां पर ज्वालामुखी के लावा का दरारी उद्गार हो रहा है वर्तमान में भी, और ये क्रिटेशियस काल से चल रहा है। और इसी के कारण इस वाले पोर्शन में आपको दक्कन के पठार का निर्माण देखने के लिए मिला। जब आप इसी से नीचे आते हैं तो इसी से नीचे हमें देखने के लिए मिलता है बेसिकली यह है कर्नाटक प्लेट्यू या फिर कर्नाटक का पठार। अब ये कर्नाटक पठार को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। इस पूरे कर्नाटक पठार को हम दो पार्ट्स में बांटते हैं, और कौन से हैं ये दो पार्ट्स, तो एक आता है मालनाड क्षेत्र, यह है कर्नाटक का पठार, एक आता है मालनाड क्षेत्र। देखिएगा जरा यहाँ पर यदि हम कर्नाटक पठार की बात करें तो इसी के साइड से चालू हो रहा है हमारा वेस्टर्न घाट माउंटेन अर्थात पश्चिमी घाट पर्वत, और ये है हमारा दक्कन का सॉरी कर्नाटक का पठार।
यह है कर्नाटक पठार। और यदि इन दोनों को हम देखते हैं तो इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, दैट इज ये इस वाले एरिया को कॉल किया जाता है मालनड एरिया या फिर मालनड क्षेत्र, और इसे बेसिकली कॉल किया जाता है कर्नाटक का मैदान। अब कर्नाटक का मैदान देखने पर हमको कई बार हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए ये हो जाता है कि ये मैदानी भाग होगा, परंतु याद रखिएगा इंग्लिश में एक लाइन लिखी होती है Karnataka plateau that is called मैदान। क्लियर? इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि कर्नाटक का पठार जिसे मैदान कहा जाता है, तो एक्चुअल में ये पठारी भाग है। पठारी भाग इसलिए क्योंकि यहां Peninsular India में कोई भी मैदान नहीं है, है ना। तो यहां पर एक्चुअल में ये पठार है जिसे संबोधित किया जाता है मैदान। ठीक है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। और इसीलिए शायद हिंदी मीडियम के छात्रों का जो रिजल्ट होता है वो बिगड़ता है, क्योंकि यहां पर जो UPSC पेपर बनाता है वो इंग्लिश में ड्रॉ करता है, इंग्लिश में बनाता है, फिर उसको हिंदी में ट्रांसलेट करता है, है ना। तो वहां पर ट्रांसलेशन में गलती हो जाती है। तो यहां हमेशा याद रखिएगा कि ये कर्नाटक का मैदान कहा जाता है परंतु है पठार ही, है ना। और इसका ये वाला एरिया जहां पर बेसिकली आपको ये पश्चिमी घाट पर्वत दिखाई देगा, इस एरिया को कॉल किया जाता है मालनड क्षेत्र। क्लियर? तो इसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक है मालनड और एक आता है पश्चिमी घाट, एक आता है कर्नाटक का मैदान। चलिए वापस आते हैं। जब आप वापस आएंगे तो यहां पर अब आपको देखने के लिए मिलेगा एक और पठार, या फिर सबसे पहले मैं पहाड़ी बना देता हूं, पहाड़ी ड्रॉ करता हूं। तो यहां पर आपको और, और भी कई छोटी छोटी पहाड़ियां विद्यमान दिखाई देंगी। कौन सी हैं ये पहाड़ियां? तो इन्हें कहा जाता है राजमहल पहाड़ी। और इन्हीं के पास, यानी कि जहां पर ये राजमहल पहाड़ियां जिस पठार के ऊपर अवस्थित हैं, इसे कॉल किया जाता है बेसिकली छोटा नागपुर प्लेट्यू। और इसी छोटा नागपुर पठार को कहा जाता है भारत का रूर प्रदेश। अब ये रूर प्रदेश क्या है भाई? तो यहां पर बेसिकली बस इतना याद रख लीजिए आप कि इसको भारत का रूर प्रदेश इसलिए कहा जाता है क्योंकि औद्योगिक क्रांति, जब आप एनवायरनमेंट में पढ़ते हैं जलवायु परिवर्तन, तो वहां पर आप पढ़ेंगे कि एक्चुअल में औद्योगिक सॉरी जलवायु परिवर्तन का प्रारंभ कब से हुआ? तो जब इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति आई तो औद्योगिक क्रांति की शुरुआत मानी जाती है इंग्लैंड से। परंतु याद रखें कि इस इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के द्वारा, अर्थात औद्योगिक क्रांति में जो सबसे ज्यादा यूज होने वाला खनिज पदार्थ था वह था कोयला। और पूरे यूरोप को कोयले की आपूर्ति करा करता था जर्मनी वाला एरिया। और जर्मनी में भी कौन सा? तो जर्मनी में भी मेनली वह वाला क्षेत्र जो कि आता है रूर नदी के आसपास, रूर नदी के आसपास वाला क्षेत्र। तो बेसिकली जहां पर भी वर्ल्ड में कोयले के भंडार बहुत अच्छे होते हैं, जहां पर भी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की क्षमता बहुत गहन होती है, उस एरिया को कॉल किया जाता है रूर प्रदेश। और दैट इज वाई कि हम भारत का रूर प्रदेश किसे बोलते हैं? छोटा नागपुर प्लेट्यू को। अब मैं यहां पर नेमिंग करूंगा एक एक करके, थोड़ा सा वेट करिएगा आप, ठीक है। जब आप इसी में आगे की ओर बढ़ते हैं तो इसी के नीचे छोटा नागपुर पठार से नीचे वाला एरिया अर्थात दैट इज ये वाला पार्ट, हम इसको नाम देते हैं, इसे नाम दिया जाता है दंडकारण्य का पठार। और ये दंडकारण्य का पठार भी वास्तविकता में इसी दक्कन के पठार का विस्तार माना जाता है। और इसी दंडकारण्य पठार के ऊपर ही हमारे पास कुछ पहाड़ियां या फिर एक और पठार, पहाड़ियां नहीं माफ करिएगा, यहां पर एक और पठार स्थित देखने के लिए मिलता है और इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है बस्तर का पठार, जो कि बेसिकली अपनी नक्सलाइट गतिविधियों के लिए जाना जाता है। क्लियर, ये छत्तीसगढ़ वाले एरिया में देखने के लिए मिलेगा। और जब आप इसी के नीचे आते हैं तो इसी के नीचे वाला एरिया दैट इज ये पूरा एरिया कहलाता है बेसिकली आंध्रा पठार, जिसे कई बार जिसे कई बार कॉल कर लिया जाता है रायलसीमा का पठार। तो यदि रायलसीमा के पठार की बात आए या फिर आंध्रा के पठार की बात आए तो याद रखिएगा ये दोनों एक ही माने जाते हैं। कई जगह पर जब आप ऑप्शनल पढ़ते हैं बेसिकली तो ऑप्शनल के कंटेक्स्ट में इनको अलग अलग कर लिया जाता है, परंतु ये अलग अलग केवल ऑप्शनल में ही होंगे, है ना। जैसे ऑप्शनल में आप और भी कई चीजें पढ़ते हैं, जैसे ऑप्शनल में आप पढ़ेंगे यहाँ नीचे कर्नाटक का पठार, नहीं तो जब आप ज्योग्राफी पढ़ते हैं, जीएस पढ़ते हैं, तो यहाँ पर केवल और केवल आप दक्कन का पठार नाम देते हैं इसे, बस और बस दक्कन का पठार, है ना। ऑप्शनल के हिसाब से फिर ये सब्जेक्ट में और ज्यादा इन डेप्थ होते जाते हैं। चलिए अब हम यहां की बात कर लेते हैं। तो यहां पर एक और आपको प्लेट्यू एरिया देखने के लिए मिलेगा। और क्या है इस प्लेट्यू एरिया का नाम, तो कई बार इसे मारवाड़ प्लेट्यू और कई बार इसे संबोधित किया जाने लगता है मेवाड़ का पठार। तो यदि मारवाड़ प्लेट्यू की बात आए या फिर मेवाड़ पठार की बात आए तो वो यहीं पर है। अब यहां पर आपको कुछ नदियां भी देखने के लिए मिलेंगी। जैसे अब कुछ नदियों का मैं यहां पर ड्रॉ कर देता हूं ताकि आपको समझ में आए कि एक्चुअल में ये गैप क्यों है। जब आप इस एरिया को देखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ नदियां प्रवाहित होती हुई देखने के लिए मिलती हैं, जिनमें ये है महानदी, है ना, ये है महानदी वाली घाटी। यहाँ पर आपको कुछ पहाड़ियां देखने के लिए मिलेंगी। हाँ, ये पहाड़ियां ड्रॉ कर देता हूं मैं। इस एरिया में कुछ पहाड़ियां देखने के लिए मिलती हैं और कहीं से लेकर कहीं तक ये पहाड़ियां भाग नहीं है वेस्टर्न घाट माउंटेन का। ये वेस्टर्न घाट माउंटेन अर्थात पश्चिमी घाट पर्वत का भाग नहीं है। क्लियर है। अब इनकी मैं नेमिंग करना चालू करता हूं। एक साइड में लिखूंगा पहाड़ और एक साइड में लिखूं लिखूंगा नहीं, बस मैं बताते जाऊंगा कि ये पहाड़ है, ये पहाड़ है। अब यहां पर एक चीज रह गई है, बस एक और हमारा डेटा रह गया है जिसको हम कॉल करते हैं बेसिकली सतपुड़ा पर्वत। ये मैंने क्यों ड्रॉ नहीं किया था ये बात मैं अब आपको बता देता हूं कि बेसिकली सतपुड़ा पर्वत को सीमा रेखा माना जाता है पश्चिमी सॉरी उत्तर और दक्षिण भारत की। तो यहीं पर बीच में आपको दिखाई देता है सतपुड़ा पर्वत। अब मैं इनकी नेमिंग करता हूं एक एक करके। तो चलिए सबसे पहले तो सबसे पहले ये जो सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है दैट इज अरावली माउंटेन.
अरावली माउंटेन। इसके पश्चात इस वाले पोर्शन को आप नाम देते हैं बेसिकली क्या, ये हमारा मारवाड़ प्लेट्यू। अब जो नहीं आएगा उसके केवल और केवल मैं नाम बोल दूंगा। यह है मारवाड़ प्लेट्यू और कई कंडीशन में इसको मेवाड़ प्लेट्यू भी नाम दिया जाता है। तो यह है मारवाड़ पठार। मारवाड़ पठार के पश्चात नीचे आते हैं, तो पहले मैं माउंटेन्स की नेमिंग कर रहा हूं, तो इसको कहा जाता है बेसिकली, ये आता है हमारा पश्चिमी घाट पर्वत। और यदि ये पश्चिमी घाट पर्वत है तो यहाँ पर आपको एक और माउंटेन समझना पड़ेगा कि यहाँ पर एक असतत पर्वत श्रृंखला, अर्थात इसे कॉल किया जाता है पूर्वी घाट पर्वत। ये हमें एक असतत पर्वत श्रृंखला के रूप में दिखाई देता है। यहाँ पर जावादी, शिवशय या फिर शिवरॉय है ना, ऊपर महेंद्रगिरी और फिर ये कई छोटी छोटी माउंटेन रेंजेस आपको इस एरिया में अकर होती हुई देखने के लिए मिलती हैं। इस पूरे एरिया में कई छोटी छोटी माउंटेन रेंजेस मिलेंगी। Is that clear? यहाँ पर ये भी है माउंटेन रेंजेस, इनको मैं फिल कर देता हूँ। तो इन्हें बेसिकली कहा जाता है, सम्मिलित रूप से इन्हें नाम दिया जाता है पूर्वी घाट पर्वत, पूर्वी घाट। इसके पश्चात ये पार्ट है हमारा, ये है राजमहल पहाड़ी का, दैट इज कॉल्ड राजमहल पहाड़ी। और ये राजमहल पहाड़ी का ही विस्तार, अच्छा एक सेकंड, इसको मैं यहाँ नहीं लिखता हूँ, कारण क्या है, मुझे अभी आगे और आपको डेटा प्रोवाइड कराना पड़ेगा इसका। तो ये है हमारी राजमहल पहाड़ी, और राजमहल पहाड़ी का ही विस्तार माना जाता है मेघालय का पठार। और ये मेघालय पठार कहाँ पर है, तो नॉर्थ ईस्ट में जब आप जाएंगे तो नॉर्थ ईस्ट में एक और प्लेट्यू एरिया मिलेगा जिसको हमने नॉर्थ ईस्ट वाले वीडियो में कवर किया था। तो यहाँ पर आपको बेसिकली देखने के लिए मिलता है, यह है मेघालय का पठार, और इसी मेघालय पठार से फिर संलग्न हो जाता है हमारा कार्बी आंगलोंग पठार। तो ये है हमारा मेघालय प्लेट्यू, और इसी मेघालय प्लेट्यू के अंतर्गत ही आपको देखने के लिए मिलती है गारो, इसी में हमें देखने के लिए मिलती है खासी, गारो, खासी, जैंतिया, इसकी नेमिंग मैं अभी करूंगा, है ना। फिर आपको देखने के लिए मिलेगी यहीं पर इसी के ईस्टर्न पार्ट में बराइल, और मिलती है मिकिर, और मिलती है रेंगमा। अर्थात इस वाले भाग से चालू हो जाता है कार्बी एंगलोंग पठार, जो कि Peninsular India का पार्ट नहीं है। और ये दोनों ही भाग जिस श्रेणी या फिर जिस भाग के द्वारा अलग होते हैं, तो वहां पर आज इन प्रेजेंट टाइम हमको दिखाई देता है, यहां पर इस वाले भाग में हमें दिखाई देता है आज बांग्लादेश। और इस बांग्लादेश वाले पोर्शन को कॉल किया जाता है क्या, इसे कहा जाता है राजमहल गारो गैप, या फिर इसे ही कहा जाता है मालदा गैप। यह है हमारा राजमहल गारो गैप या मालदा गैप। मैं यहां पर नेमिंग कर देता हूं।
तो यहां पर ये मेघालय का पठार, इसमें गारो खासी जयंतिया, ये है राजमहल गारो गैप, इसी को कहा जाता है मालदा गैप, ये है राजमहल पहाड़ी। और इसी राजमहल पहाड़ी, यही राजमहल पहाड़ी स्थित है कहां पर, तो यहां पर एक और नेम आएगा, ये स्थित है बेसिकली छोटा नागपुर प्लेट्यू पर। ये है हमारा छोटा नागपुर का पठार, तो इसे कॉल किया जाता है छोटा नागपुर प्लेट्यू या फिर छोटा नागपुर का पठार। अब एक्चुअल में नागपुर है कहाँ, महाराष्ट्र में, ये छोटा नागपुर है, इसका नाम है छोटा नागपुर का पठार। और यहीं पर आया, यहीं पर आता है सिंहभूम क्षेत्र, अर्थात वह भाग जो कि पृथ्वी के सबसे पुराने भागों में से एक माना जाता है और इवन इसे ही पृथ्वी का सबसे ओल्डेस्ट पार्ट कहा जाता है। यही है हमारा छोटा नागपुर पठार का सिंहभूमि प्रदेश। इतनी बात क्लियर है भाई? और यदि इतनी बात क्लियर है तो चलिए आगे बढ़ लेते हैं। और जब आप आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर आपको अन्य माउंटेन्स भी और साथ में अन्य पठार भी मार्क करना है। जैसे जब आप नीचे आएंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट ये वाला है दंडकारण्य पठार। और ये दंडकारण्य पठार किसका विस्तार है, तो बेसिकली ये विस्तार माना जाता है दक्कन के पठार का, है ना। और पूरा का पूरा दक्षिण भारत ही इवन, यानी कि दक्षिण भारत में जितने भी पठार हैं वो दंड इसी दक्कन के पठार के विस्तार माने जाते हैं। तो कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है कि यदि कई जगह पर दक्कन का पठार का विस्तार आपको कर्नाटक का पठार देखने के लिए मिले या फिर लिखा हुआ मिले या फिर रायलसीमा देखने के लिए मिले, या फिर जब आप ऑप्शनल पढ़ेंगे ज्योग्राफी में तो वहां पर ये मालनड के अलावा इस कर्नाटक के मैदान को कर्नाटक का पठार और फिर दक्कन का पठार नाम दे दिया जाए तो। अब ये आता है हमारा नेक्स्ट, और इसे कहा जाता है कर्नाटक का मैदान, कर्नाटक का मैदान। बट इसकी प्राथमिकता क्या रहेगी या फिर इसकी जो नेचुरलिटी है ये क्या है, ये है हमारा एक्चुअल में पठारी भाग। फिर आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर अब आपको मिलेगा यहां पर यह है पिंक कलर का नीलगिरी वाला क्षेत्र, ये हमारा नीलगिरी। और फिर नीचे आपको देखने के लिए मिलती हैं कुछ अन्य पहाड़ियां जिनको हम नाम देते हैं अन्नामलाई, कार्डमम और पालनी पहाड़ी, है ना, जिनमें यदि हम एक मैप के थ्रू इसको समझना चाहें तो बेसिकली मैप के थ्रू इसको यूं कहा जाता है कि यहाँ पर यह है अन्नामलाई, यह है पालनी पहाड़ी और ये आती है हमारी कार्डमम पहाड़ी। इसको कुछ इस हिसाब से आप ड्रॉ कर सकते हैं, या आप ड्रॉ करने पे आएंगे तो कुछ इस हिसाब से करेंगे कि यह है हमारी अन्नामलाई, ये है अन्नामलाई, अन्नामलाई के अलावा ये है हमारी पालनी पहाड़ी और देन ये हमें देखने के लिए मिलती है कार्डमम पहाड़ी। कार्डमम पहाड़ी और अन्नामलाई पहाड़ी ये दो स्टेट में आती है। कारण क्या है इसके, यहाँ पर तमिलनाडु और दूसरी ओर आपको केरला देखने के लिए मिलता है। तो ये अन्नामलाई है, अन्ना मलाई, नीचे वाली देखने के लिए मिलेगी कार्डमम पहाड़ी, ये है हमारी कार्डमम पहाड़ी, और कार्डमम पहाड़ी के पश्चात ये है हमारी पालनी पहाड़ी। तो ये तीनों को अब आपको मैप में देखने पर लग सकता है थोड़ा ऊपर नीचे, परंतु याद रखें कि मैपिंग में आप ऐसे ही लेकर चलेंगे, आपको बनाना ऐसे ही पड़ेगा। ठीक है भाई, चलो वापस आते हैं। जब हम वापस आएंगे तो यहां पर ये आ गया दक्षिणी पहाड़ी वाला क्षेत्र, इसी के ऊपर फिर ये वाला जो एरिया आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर कुछ और पहाड़ियां विद्यमान दिखाई, सॉरी कुछ और पठार हैं यहाँ पर। इसे कहा जाता है आंध्रा का पठार, इसे कहा जाता है आंध्रा पठार, या फिर इसे ही कहा जाता है रायल सीमा का पठार। तो जब ये मैं पढ़ाऊंगा आपको तो फिर मैं इसकी मैपिंग करूंगा, यानी कि नॉट ओनली यहीं तक हमारा सीमित है, परंतु इसके आगे भी मैपिंग है। जैसे जब मैं छोटा नागपुर पठार के बारे में बताऊंगा तो वहां पूरी मैपिंग करके मैं आपको बताऊंगा। जब मैं आंध्रा पठार के बारे में बताऊंगा तो यहाँ का जियोपॉलिटिकल एंगल, यहाँ पर पाई जाने वाली मृदा, यहाँ पर कृषि किसकी होती है, यहाँ पर समस्या क्या है, यहाँ का लाभ क्या है, इन सभी के बारे में वहां पर डिस्कशन होगा। क्लियर? चलिए अब हम चलते हैं वो वाले पार्ट पर जो हमारा बेसिकली छूट गया है। जैसे कि यहां पर जब आप आएंगे तो इस पार्ट को कॉल किया जाता है, ये हमारा दक्कन प्लेट्यू या फिर दक्कन का पठार, इसे कहा जाता है दक्कन का पठार। ठीक है, और यदि बात की जाए दक्कन के पठार की तो इसी का निर्माण मैंने आपको बताया था अभी कुछ समय पहले कि रीयूनियन हॉटस्पॉट के ऊपर से गुजरने के कारण हुआ है। यहीं पर आपको कुछ पहाड़ियां नजर आएंगी जो कौन सी हैं, तो यहां पर आपको अब एटलस में जाइएगा, उनको मार्क करें। मैं यहां पर नाम लिख देता हूं कि ये पहाड़ियां कौन कौन सी हैं। देखिएगा, सतमाला, सतमाला मिलेगी, सतमाला के अलावा अजंता, सतमाला, अजंता, हरीशचंद्र, हरीशचंद्र और बालाघाट। इनको ऑर्डर के हिसाब से याद करिएगा आप, बालाघाट। और ये कहां पर आती हैं, तो बेसिकली ये इसी दक्कन के पठार वाले क्षेत्र में, महाराष्ट्र वाले रीजन में आपको देखने के लिए मिलती है। क्लियर? तो ये हो गई हमारी पहाड़ियां। अब बीच वाला पार्ट जो कि हमारा शेष रह गया है, यह है मालवा पठार और यह है विंध्यन पठार। अब मैं इसको, ये हमारा विंध्यन पर्वत, विंध्यन पर्वत, ऊपर आती है कैमूर और भांडेर, और मध्य में आपको देखने के लिए मिलेगा यह है मालवा, मालवा क्षेत्र, ठीक। इसी के अलावा एक अन्य पठार और हमको देखने के लिए मिल सकता है, और ये एक अन्य पठार कौन सा है बच्चे, तो यहां पर जब आप आएंगे तो ये पूरा का पूरा एरिया, ये एरिया कहलाता है बुंदेलखंड का पठार। यानी कि यहां पर एक अन्य मिलेगा जिसको हम नाम दे दे रहे हैं यहां पर बुंदेलखंड प्लेट्यू। अब आप इसको बनाने का ट्राई करिएगा, है ना। अब हम जो हमारी नेक्स्ट क्लास रहेगी, यदि ये वीडियो आपको पसंद आता है और आप इसमें रिस्पॉन्स करते हैं तो नेक्स्ट क्लास से फिर मैं एक एक प्लेट्यू और साथ में एक एक माउंटेन को उठाकर उस पर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। देखिएगा, सबसे पहले हमने क्या किया इस वीडियो में, तो सबसे पहले हमने Peninsular India की कुछ विशेषताओं के बारे में जाना। विशेषताओं के बाद हमने आज के वीडियो में ज़्यादा कुछ नहीं किया है, हमने केवल और केवल ये डिस्कशन किया है कि हमने इसको कितने पार्ट्स और साथ में कितने माउंटेन्स में विभाजित किया है। क्लियर। तो सबसे पहले हमने ऊपर से स्टार्ट किया अरावली, अरावली के नीचे विंध्यन, विंध्यन के नीचे सतपुड़ा भी आता है जिसको हम बाद में कवर करेंगे। विंध्यन, विंध्यन के नीचे सतपुड़ा, सतपुड़ा को हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। यहाँ पर आप सुन लीजिए मेरी बात, है ना। यानी कि ये है हमारा अन्नामलाई और कार्डमम वाला एरिया, ये पूरा का पूरा क्षेत्र है ना। इसमें से ये जो दो पहाड़ियां हैं बेसिकली, ये आपको केरल और तमिलनाडु में, एक सेकेंड, ये आपको केरला और तमिलनाडु में देखने के लिए मिलती हैं, और ये वाली केवल और केवल देखने के लिए मिलती है तमिलनाडु वाले रीजन में। यानी कि I think आपको पता होगा कि मैं बात क्या कर रहा हूं। तो इंडिया के कंटेक्स्ट में जब आप देखेंगे तो यह है इंडिया का मैप। इंडिया के अकॉर्डिंगली यदि आप देखें तो दक्षिण भारत में जब आप प्रवेश करते हैं, मोटे मोटे आधार पर इंडिया का मैप मैं बना रहा हूं, तो जब आप दक्षिण भारत में प्रवेश करते हैं तो दक्षिण भारत में ये वाला पार्ट माना जाता है तमिलनाडु का, ये वाला माना जाता है केरला का। तो यहाँ पर एक्चुअल में इस तमिलनाडु वाले पोर्शन में केवल और केवल पालनी पहाड़ियां स्थित दिखाई देती हैं। और जब आप बात करते हैं इस कार्डमम की, तो ये केरला में भी आती है और साथ में ये तमिलनाडु वाले रीजन में भी देखने के लिए मिलेगी। ठीक इसी प्रकार जब आप बात करेंगे किसकी, जब आप बात करते हैं सतपुड़ा माउंटेन की, तो सतपुड़ा माउंटेन एक्चुअल में तीन पहाड़ियों से बना हुआ है ना। और ये तीन पहाड़ियां कौन सी हैं, तो एक आती है राजपीपला, एक देखने के लिए मिलती है महादेव अर्थात दैट इज कॉल्ड राजपीपला, इसे कहा जाता है राजपीपला। राजपीपला के पश्चात हमको मिलती है महादेव, इसे कहा जाता है महादेव। और महादेव के बाद हमें मिलेगी मैकल रेंज, है ना। इसी में हम पढ़ेंगे आगे कि यहाँ पर कौन सी बायोडाइवर्सिटी पाती है, यहाँ पर कौन सी है और यहाँ पर कौन सी बायोडाइवर्सिटी मिलती है। इनके मध्य में एक दर्रा भी विद्यमान है जिसको कहा जाता है बुरहानपुर दर्रा, और ये बुरहानपुर दर्रे को ही आप मानते हैं दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार अर्थात entry point of South India इसको कहा जाता है। और ऐसा क्यों है, इन सब के बारे में यहां पर हम डिटेल्ड में एनालिसिस करेंगे।
आज का ये वीडियो डेडिकेटेड था डिवीजन ऑफ peninsular india पर, जो कि इस प्रकार है। अब इसके अलावा जो भी डिवीजन रह गया, जैसे यहां पर मैंने केवल दंडकारण्य का पठार लिखा, इसके अंदर मैंने आपको बता दिया है कि बस्तर का पठार है। जब एक एक पठार को हम उठाएंगे तो वहां पर उसके करंट पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से भी डिस्कशन होगा, वहां पर उसका जियोपॉलिटिकल एंगल भी होगा, वहां पर उसका ज्योग्राफिकल एंगल भी होगा, वहां पर उसका बायोडाइवर्सिकल एंगल भी होगा। यानी कि हम सभी कंटेक्स्ट पर एक एक पॉइंट से डिस्कस करने का प्रयास करेंगे। बस मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस पूरी सीरीज को सपोर्ट करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, इसमें एंगेजमेंट बढ़ाएं, ताकि मैं और भी ऐसी कई वीडियोस लेकर आ सकूं। चलिए, यदि आपको ये सीरीज पसंद आई है तो अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए टॉपिक के साथ। चलिए, thank you.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.